तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग साइकोलॉजी पर बेस्ड कहानी पढ़ने वाले हैं, यानी कि अफसाना पढ़ने वाले हैं। कहानी को उर्दू में क्या कहते हैं? अफसाना कहते हैं, ठीक है। तो 10th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 3 है उसका नाम है Farar, और ये Farar नाम का जो चैप्टर है ये क्या है? एक अफसाना है, यानी कि कहानी है। वैसे तो आप लोग जानते होंगे कि Farar का मतलब होता है भाग जाना। सुने होंगे कि चोर जो है ना चोरी करके फरार हो गया, ठीक है। तो क्या इस चैप्टर में भी कोई चोरी करने से रिलेटेड बात है, या फिर कोई बच्चा है जो चोरी करके भाग जाता है, मतलब चोरी करने से रिलेटेड है या फिर भाग जाने से रिलेटेड है? आप लोगों को क्या लग रहा है? अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं ना कि इसमें भाग जाने वाला कुछ कहानी होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Farar भले इस चैप्टर का नाम रखा गया है, लेकिन ये जो चैप्टर है ये साइकोलॉजी पर बेस्ड है, यानी कि मनोविज्ञान पर आधारित है। मनोविज्ञान किसे कहते हैं आप लोग जानते होंगे, मन और व्यवहार के विज्ञान को मनोविज्ञान कहते हैं। मनोविज्ञान एक सब्जेक्ट है, विषय। जिस तरह हिंदी एक सब्जेक्ट है, इंग्लिश एक सब्जेक्ट है, physics, chemistry, biology, history, geography, बिल्कुल उसी तरह साइकोलॉजी भी क्या है, एक सब्जेक्ट यानी कि विषय है, जिसके अंतर्गत हम प्राणियों, व्यक्तियों, जीव जंतुओं के मन और व्यवहार का अध्ययन करते हैं, मस्तिष्क का अध्ययन करते हैं कि कोई भी जीव जंतु कैसे व्यवहार करता है और क्यों। हम इस दुनिया पर जितने भी इंसान हैं, हर इंसान का अपना अलग-अलग अनुभव है, हर इंसान अलग-अलग व्यवहार करता है। हम अच्छी खबर सुनकर खुश हो जाते हैं, बुरी खबर सुनकर हमें दुख का अनुभव होता है। ऐसा क्यों होता है? इंसान कैसे व्यवहार करता है, हम चीज़ों को कैसे समझ पाते हैं और समझकर किस तरह उसका आंसर देते हैं, उत्तर देते हैं। मैं अभी आप लोग को पढ़ा रही हूँ, समझा रही हूँ, आप लोग समझ रहे हैं, आप भी किसी दूसरों को, मतलब दूसरे व्यक्ति को समझाते होंगे, पढ़ाते होंगे या फिर बात करते होंगे, तो वो आपकी बात को समझता होगा, फिर समझकर वो जो बोलता होगा आप सुनते होंगे, आप भी समझते होंगे और उसकी बातों को सुनकर आप प्रतिक्रिया देते होंगे। तो ऐसा क्यों होता है? हम चीज़ों को समझ पाते हैं और उस, उस हिसाब से हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं, कैसे आंसर देते हैं, हम खुश क्यों होते हैं, रोते क्यों हैं, गुस्सा क्यों होते हैं, ये सभी व्यवहारों का अध्ययन हम साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान के अंतर्गत ही करते हैं। भ्रम हो गया, संभ्रम हो गया, संवेग हो गया, प्रेरणा हो गया, इन सभी चीज़ों का अध्ययन जो है ना, स्टडी साइकोलॉजी के अंतर्गत ही करते हैं, यानी कि the study of mind and behaviour. मनोविज्ञान जो है ना उसका विस्तार बहुत ज़्यादा है। मनोविज्ञान के अंतर्गत हम कभी-कभी बायोलॉजी भी पढ़ लेते हैं, कभी-कभी फिजिक्स भी पढ़ लेते हैं, कभी-कभी केमिस्ट्री भी पढ़ लेते हैं, कभी-कभी हिस्ट्री भी पढ़ लेते हैं। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि साइकोलॉजी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। इसके अंतर्गत आप पढ़ते हैं कि इंसान कैसे व्यवहार करता है, सूचनाओं का स्थानांतरण शरीर में कैसे होता है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन हम लोग करते हैं। और जो पूर्ण रूप से साइकोलॉजी पढ़ लिया रहता है ना, यानी कि जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, साइकोलॉजी को एकदम अच्छे तरीके से पढ़े रहते हैं, वो किसी भी इंसान के चेहरे को देखकर ही बता सकते हैं कि वो इंसान अपने अंदर, अपने मन में क्या सोच रहा है। अभी कोई साइकोलॉजिस्ट मेरे सामने आ गया और पूछ दिया कि तुम्हारा नाम क्या है, तो जैसे ही मैं बताने जाऊँगी ना कि मेरा नाम, तब तक वो समझ जाएगा कि हाँ इसका नाम क्या है। तो इतना ज़्यादा ब्रिलियंट माइंड के होते हैं साइकोलॉजिस्ट, पूरे साइकोलॉजी को वो पढ़े रहते हैं और साइकोलॉजी के बेस पर ही ये जादू वगैरह होता है। इंसान को भ्रमित करने की कोशिश किया जाता है, हाथ की सफाई। तो इस सभी चीज़ों का आधार क्या है? साइकोलॉजी। आप most popular Indian women magician को जानते होंगे जिनका नाम क्या है? सुहानी शाह। बहुत सारे वीडियोस उनका यूट्यूब पर है, देख लीजिएगा आप लोग। वो फेस रीडिंग करती है, मतलब माइंड रीडिंग, चेहरे को देखकर बता सकती है कि इंसान अपने मन में क्या सोच रहा है। अगर नहीं देखे तो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का आधार क्या है? साइकोलॉजी, यानी कि मनोविज्ञान, ठीक है। तो बिल्कुल उसी तरह, खैर इस बात को हटाते हैं, बहुत ज़्यादा मैं बोलते बोलते बहुत ही ज़्यादा बोलने लगी। यहाँ पर हम लोग आते हैं, ये भी चैप्टर क्या है? साइकोलॉजी पर बेस्ड है, यानी कि मनोविज्ञान पर बेस्ड है। इसमें बच्चे की कहानी बताई गई है जिसका बचपन अच्छा से नहीं बीतता है। बचपन में बहुत सारे घटनाओं को वो देखता है, जिसकी वजह से वो बचपन में ही उसके माइंड में ये बात फिट हो गई रहती है कि औरतें जो होती हैं ना बहुत ज़्यादा खतरनाक और अड़ियल टाइप की होती है, मतलब झगड़ालू टाइप की होती है। वो मैं आप लोग को कहानी बताऊंगी, पूरी कहानी क्या है एकदम स्टार्टिंग से बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर को थोड़ा देर के लिए साइड में रखते हैं और इस चैप्टर के जो राइटर हैं मुसन्निफ़ सैयद मोहम्मद मोहसिन, इनके बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है। तो याद रखिएगा, Farar नाम का ये जो अफसाना है इसके मुसन्निफ़ लेखक कौन है? सैयद मोहम्मद मोहसिन। और सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है ना, ये नफ्सियात के प्रोफेसर थे, यानी कि साइकोलॉजी के प्रोफेसर। अब बताइए, ये साइकोलॉजी के प्रोफेसर है तो साइकोलॉजी पर बेस्ड ही ये कहानी लिखेंगे ना, साइकोलॉजी पर ही आधारित कहानी लिखेंगे। तो ऑब्वियसली बात है, ये जितनी भी कहानी लिखे ना साइकोलॉजी पर बेस्ड था, ठीक है, यानी कि मनोविज्ञान पर आधारित था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन क्या थे, ऑप्शन में दिया रहेगा नफ्सियात के प्रोफेसर, यानी कि साइकोलॉजी के प्रोफेसर, ठीक है। इनका एक अफसानवी मजमुआ है, यानी कि कहानी का किताब। अफसाना मतलब कहानी और मजमुआ मतलब किताब। कहानी का किताब है अनोखी मुस्कुराहट। जब ये लिखे ना अनोखी मुस्कुराहट, ये कहानी का किताब, ये कहानी का किताब बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ, बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ और इस किताब के लिखने की वजह से सैयद मोहम्मद मोहसिन और भी ज़्यादा ये भी पॉपुलर हो गए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन पूछ देता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा अनोखी मुस्कुराहट। इसको भी इंपॉर्टेंट समझते हुए अभी के अभी याद कर लीजिए। जहाँ जहाँ मैं आप लोग को नोट कर देती हूँ कि हाँ यहाँ पर क्वेश्चन पूछेगा या फिर या फिर पूछ सकता है, तो उस चीज़ को तुरंत आप लोगों को याद कर लेना है। तो अनोखी मुस्कुराहट इनका अफसानवी मजमुआ हो गया। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद रशीद और इनकी पैदाइश हुई थी 10 जुलाई 1910 को पटना में, ठीक। ये भी याद रखिएगा कि 3 बेटे और 4 बेटियां थी सैयद मोहम्मद मोहसिन की। हालांकि ये तो अभी तक क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, लेकिन अब बोर्ड का क्या पता, कहीं से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछ सकता है। तो सैयद मोहम्मद मोहसिन की 3 बेटे और 4 बेटियां थी। 1926 में राम मोहन राय सेमिनरी पटना से ये मैट्रिक का इम्तहान पास किए। 1928 में ये पटना कॉलेज से आईए यानी कि इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स, यानी कि ये इंटर किस सब्जेक्ट से किए थे? तो आर्ट्स सब्जेक्ट से। तो ये आईए किए 1928 में, कहाँ से? तो पटना कॉलेज से। 1931 में नफ्सियात के साथ इन्होंने बीए ऑनर्स और 1934 में नफ्सियात में ही पटना यूनिवर्सिटी से एमए पास किया और गोल्ड मेडल हासिल किया। देखिए इन्होंने बीए भी किया था नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के साथ ही, इनका ऑनर्स सब्जेक्ट क्या था? साइकोलॉजी। और उसके बाद से 1934 में साइकोलॉजी से ही, साइकोलॉजी ही इनका सब्जेक्ट था जिसमें वो एमए किए थे पटना यूनिवर्सिटी से, याद रखना है, ठीक है। और इन्होंने फर्स्ट क्लास से एमए पास किया था और इन्होंने गोल्ड मेडल भी हासिल किया। 1938 में पटना कॉलेज के शोबा फ़लसफ़ा फ़लसफ़ा में लेक्चरर हुए। 1938 ईस्वी में ये जो सैयद मोहम्मद मोहसिन है वो पटना कॉलेज का एक शोबा फ़लसफ़ा था, यानी कि फ़िलासफ़ी का डिपार्टमेंट था, डिपार्टमेंट ऑफ फ़िलासफ़ी, ठीक है ना। तो उस डिपार्टमेंट में ये लेक्चरर हुए 1938 में। फिर 10 साल तक वहाँ पर जॉब किए और 1948 यानी कि ठीक 10 साल के बाद 1948 में पटना यूनिवर्सिटी के शोबा नफ्सियात में लेक्चरर हुए। 1938 में पटना कॉलेज के शोबा फ़लसफ़ा में ये लेक्चरर हुए थे, यानी कि फ़िलासफ़ी के डिपार्टमेंट में ये लेक्चरर बने थे। लेकिन 1948 में ये पटना यूनिवर्सिटी के शोबा नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के डिपार्टमेंट में, डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी में ये लेक्चरर हो गए। 1938 में ये पटना कॉलेज के कौन से शोबा में, तो फ़िलासफ़ी के डिपार्टमेंट में ये लेक्चरर हुए थे, लेकिन 1948 में ये साइकोलॉजी के डिपार्टमेंट में क्या बन गए, लेक्चरर बन गए। और फिर 1953 में ये शोबा नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के डिपार्टमेंट में ही सदर शोबा नफ्सियात मुकर्रर हुए, यानी कि प्रेसिडेंट बन गए, ठीक है ना, बना दिए गए। और 1974 में वहीं से इनका रिटायरमेंट हो गया, यानी कि सबकदोश हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनका कुछ नफ्सियाती का एक ही दिया गया है, नफ्सियाती मज़ामीन यानी कि साइकोलॉजी पर बेस्ड मजमून निबंध, जिसका नाम है नफ्सियाती ज़ाविये। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन की नफ्सियाती मज़ामीन का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा नफ्सियाती ज़ाविये। ये क्या है, मजमून यानी कि निबंध है जो कि साइकोलॉजी पर आधारित है, ठीक। शेरी मजमुआ इनका है, यानी कि शेर व शायरी की किताब जिसका नाम ज़ख्म के फूल, याद रखना है, ये भी इम्पोर्टेंट है। शेर व शायरी के किताब का नाम क्या है, ज़ख्म के फूल, जो कि सैयद मोहम्मद मोहसिन द्वारा लिखा गया है। 1973 में अपनी अहलिया के साथ हज का फरीज़ा भी अदा किए। सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है ना 1973 में अपनी बीवी यानी कि अपनी अहलिया के साथ हज भी किए थे, ठीक। इस बार क्वेश्चन पूछा था, जो 12th class का एग्ज़ाम हुआ था ना, क्वेश्चन पूछा था कि सैयद मोहम्मद मोहसिन किस साल अपनी अहलिया के साथ हज का फरीदा अदा किए, तो किस साल गए थे, 1973 में, ठीक है। और इनका इंतकाल हो गया था 2002 ईस्वी में इलाज के दौरान दिल्ली में, ठीक है। इनका इलाज चल रहा था, इनके शरीर में बीमारी हो गई थी जिसकी वजह से इलाज के दौरान ही 2002 में इनका इंतकाल हो गया दिल्ली में ही, ठीक। तो ये हो गया सैयद मोहम्मद मोहसिन के बारे में सारा डिटेल्स जो कि आप लोग के बुक में लिखा गया था, हर एक डिटेल्स मैं आप लोग को बता दी। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आया होगा। अब चलिए हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि पूरी कहानी क्या है। देखिए, Farar का मतलब होता है भाग जाना, और जैसा कि मैं आप लोग को बता दी कि इसमें एक ऐसे बच्चे के बारे में बताया गया है जो कि आगे जो जिसका बचपन अच्छा से नहीं गुजरा रहता है, जिसके वजह से उसके माइंड में ये बात फिट हो गई रहती है, उसके दिल में, उसके जहन में ये बात बैठ गया रहता है कि औरतें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं, एकदम झगड़ालू और अड़ियल टाइप की होती हैं, क्योंकि उस बच्चे का बचपन अच्छा से नहीं गुजरा रहता है। और वही जब आगे जाकर बड़ा होता है बच्चा तो उसके साथ क्या होता है वो आप लोगों को जानना है। देखिए, Farar का मतलब होता है भाग जाना, मतलब औरतों से भाग जाना, औरतें से वो बच्चा जो है ना भागता है, ठीक है ना। थोड़ा सा रिलेट करने की कोशिश कीजिए। Farar का मतलब क्या, भाग जाना। तो यहाँ पर इस चैप्टर में यही बताया गया है कि कैसे बच्चा औरतों से दूर भागता है। बचपन और उस बच्चा का नाम रहता है, इस कहानी का जो मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर, वो है महमूद। यही वो बच्चा है जिसके साथ पूरी घटना होती है। मेन कैरेक्टर कौन है? महमूद, जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो है महमूद। मैं लिख दे रही हूँ मरकज़ी किरदार, ठीक है। मरकज़ी किरदार मतलब मेन कैरेक्टर कौन है, किसका है? महमूद का है। और भी महमूद के अलावा जो छोटे मोटे कैरेक्टर हैं इसमें, इस कहानी में, वो है अज़ीम, खालिदा। अज़ीम रहता है महमूद का दोस्त, खालिदा उसी महमूद जिस कॉलेज में पढ़ने के लिए जाता है उसी कॉलेज की एक लड़की रहती है, और ज़बीदा वो रहती है जिसके साथ महमूद, मतलब ज़बीदा वो लड़की रहती है जिसका शादी महमूद के साथ होने वाला रहता है। चलिए मैं एकदम स्टार्टिंग से कहानी बताती हूँ। Farar नाम की इस कहानी में जो बताया गया है, ये महमूद नाम का जो बच्चा रहता है, बचपन इसका अच्छे से नहीं गुजरता है। बचपन में अपनी माँ को डांटते फटकारते हुए देखता था। एक दिन हुआ ये कि इसकी माँ जो है ना एकदम ज़ोर से चिल्लाई, महमूद। महमूद अपने और कमरे में बैठकर मैथ सॉल्व कर रहा था, ठीक है। अचानक आवाज़ आया इसकी माँ का, महमूद। तो तुरंत उठ खड़ा हुआ, एकदम छोड़ छाड़ कर, किताब बंद भी नहीं किया, और ऐसा लगा कि उसके कान में खतरे की घंटी बजने लगी। एकदम डरा सहमा हुआ, तुरंत किताब बिना बंद किया और दौड़ पड़ा अपनी माँ की एक आवाज़ पर। उसकी माँ ही बहुत ज़्यादा खतरनाक थी, और जाकर अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। उसकी माँ तेज़ आवाज़ में बोली कि जाओ उन्हें बुला कर लाओ। किन्हें बुला कर लाओ? यानी कि अपने पिताजी को बुला कर लाओ। तो गया महमूद अपने पिताजी के पास और बोला कि माँ आपको बुला रही हैं, ठीक है। पिताजी आराम से कुर्सी पर बैठे हुए थे, बोल रहे हैं कि हमको क्यों बुला रही है, हमसे क्या काम, ठीक है। ये बात सुन ली महमूद की माँ, बोले कि अरे मेरी तो किस्मत ही फूटी थी जो आपसे शादी हो गई मेरी, ठीक है। ये बात सुनकर महमूद के पिताजी बोले कि आखिर हुआ भी क्या है, क्यों चिल्ला रही हो, क्या हुआ है बताओ। तब ये बात सुनकर महमूद की माँ बोलने लगी, हाँ हाँ मैं चिल्लाती हूँ, मैं बकवास करती हूँ, ये करती हूँ, वो करती हूँ। <laughs> इस तरह औरतें बोलती नहीं है, कोई कोई, मतलब सभी औरतें की बात मैं नहीं कर रही हूँ, कोई कोई औरतें जो होती है ना अपवाद में आ जाती है, इस तरह बात करती है कि हाँ मैं जाहिल हूँ, मैं कमीनी हूँ, खुद से ही बोलने लगती है, ठीक है ना। तो महमूद के पिताजी बोल रहे, महमूद के पिताजी ये बात सुनकर बोले कि मैं तुम्हें कब ये सब कहा, ये तो तुम अपने ही से बोल रही हो। <laughs> महमूद की माँ बोले हाँ हाँ आप तो बड़ा शरीफ है, इस तरह बातें होती है ना, तो हाँ आप बहुत बड़ा शरीफ आदमी हैं, हम एकदम जाहिल हैं, कमीनी हैं, ये हो this that, ठीक है। ये बात बकबकाने लगी बहुत ज़ोर ज़ोर से। तब महमूद के पिताजी जल्दी जल्दी आए, और बोले कि खुदा का वास्ता है, अब बता भी दो हुआ क्या है। तब जाकर महमूद की माँ जो है ना बोली कि आप जो वकील के घर हर रोज़ चले जा रहे हैं और उसकी पत्नी से हर रोज़ प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें कर रहे हैं, उसकी पत्नी जो है ना हमें डायन बनकर निगलने के ताक में लगी हुई है। ये बात सुनकर महमूद के पिताजी बोले कि अरे धीरे धीरे बोलो, गांव वाले सुन लेंगे तो खामखा हम पर शक करेंगे, जबकि ऐसा कोई बात ही नहीं है। तब महमूद की माँ चिल्लाने लगी, सुन ले रहे हैं तो सुनने दीजिए, गांव वाले जितने भी लोग हैं अगर सुन रहे हैं तो सुनने दीजिए, इसमें गलत ही क्या है। और मतलब हज़ार गालियाँ देने लगी वकील को और उसकी बीवी को, सभी को गालियाँ देने लगी। इस तरह की औरतें बहुत ख़तरनाक टाइप की होती हैं। तो ये जो घटना है ये सारा महमूद के आँख के सामने होता था और हर रोज़ का यही, मतलब आप बोल सकते हैं हर रोज़ का यही धंधा। हर रोज़ महमूद इन सभी घटनाओं को देखता था, अपनी माँ को डांटते हुए देखता था, किस तरह वो अपने हस्बैंड यानी कि शौहर शौहर पर चिल्लाती थी, उनको डांटती थी, फटकारती थी, ये हर चीज़ देखता था महमूद। और इसी वजह से बचपन में ही उसके जहन में ये बात बैठ गई रहती है कि औरतें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक टाइप की होती है, अपना हुक्म चलाती हैं, डांटती है, फटकारती हैं, गरजती हैं, ये हर एक चीज़ उसके जहन में, उसके माइंड में ये बात बैठ गई रहती है। और ये हर रोज़ का धंधा था। दस साल का जब महमूद हो गया तब ये यतीम हो गया, मतलब इसके माँ और पिताजी दोनों का इंतकाल हो गया। और उसके बाद से ये महमूद को भेज दिया गया मामू के घर, अपने मुफलिस मामू के यहाँ गया और वहीं से महमूद की ज़िंदगी की असली परेशानियाँ स्टार्ट हुई। वहाँ पर जाता था कॉलेज में पढ़ाई करने के लिए, ढेर सारी इसकी ज़िंदगी में परेशानी आई, लेकिन जब परेशानी आती है उसको फेस कर लिया जाता है तभी तो सफलता मिलती है ना। तो महमूद उन परेशानियों से लड़ता था। कॉलेज में जाता तो कॉलेज में भी इसके दोस्त थे, कॉलेज का एक दोस्त था अज़ीम, ठीक है ना, बहुत सारे इसके दोस्त थे, कॉलेज में भी इसके दोस्त फ्रेंड वगैरह चिढ़ाते थे। और उसके साथ साथ महमूद लेकिन आराम से अपने पढ़ाई पर ध्यान देता। इसका जो दोस्त था अज़ीम और ढेर सारे जो दोस्त थे वो बोले कि अरे देखो खालिदा तुमको कितने मतलब पढ़ने के दौरान क्लास में कितने मतलब तुमको छुप छुप कर देख रही थी, काश वो मुझको देखती, मैं तो उस पर सब कुछ लुटा देता। ऐसे होता है ना स्कूल लव स्टोरी टाइप का। तो वही महमूद का जो है ना दोस्त अज़ीम बोलता है कि यार तेरे अंदर तो, तेरे शरीर के अंदर दिल नहीं पत्थर है या फिर लकड़ी है जिस पर बिजली का प्रभाव नहीं पड़ रहा है। खालिदा तुझको हर रोज़ देखती है, क्लास में छुप छुप कर तुझको ताकती है, लेकिन तू है कि उसको भाव ही नहीं देता है। अगर मैं रहते हैं ना मुझको उस तरह देखती ना तो मैं उस पर सब कुछ लुटा देता। ठीक है, महमूद बोला कि ऐसा कोई बात नहीं है, रहने दो। तो अज़ीम उसका जो दोस्त है बोला कि नहीं ऐसा ही बात है, चलो ऐसा बात नहीं है तो मैं खालिदा से ही तुमको बुलवाता हूँ, वो तुमको पसंद करती है, ठीक है ना, खालिदा खुद बोलेगी। तो महमूद बोला ऐसा बात है, ठीक है ना। अज़ीम बोला कि हाँ ऐसा ही बात है, चलो कल तुम इस जगह पर आ जाना, मैं खालिदा को भी बुला कर लाऊंगा और तुम भी आना, और देखना खालिदा वो कहेगी कि वो तुमसे तुमको पसंद करती है, ठीक है।
तो अगले दिन जो है ना अज़ीम खालिदा को लेकर जिस जगह पर बोला था उस जगह पर पहुंच गया। महमूद भी उस जगह पर जा रहा था, लेकिन रास्ते में जाते वक्त उसको एहसास हुआ कि भाई तू बहुत गलत कर रहा है, एकदम गलत ट्रैक पकड़ रहा है, अभी ज़िंदगी सुधरी नहीं और फिर गर्लफ्रेंड, नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बहुत गलत हो रहा है। और आधे रास्ते से ही महमूद वापस लौट आया। बहुत ज़िंदगी का सबसे अच्छा फ़ैसला किया। जा रहा था उस रेस्टोरेंट में जहाँ पर अज़ीम जो है ना खालिदा को लेकर बैठा था, वहीं पर महमूद जा रहा था बातें करने के लिए, खालिदा से बातें करने के लिए। लेकिन आधे रास्ते से ही उसको लगा, एहसास हुआ कि बहुत गलत हो रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए, और फिर आधे रास्ते से ही वापस लौट आया। उसका दिल गवाही दिया कि ये सब गलत है और लौट आया। और फिर अगले दिन जब स्कूल में मुलाकात हुई दोनों की, अज़ीम और महमूद की, तो अज़ीम पूछा कि तुम बोले थे कल आने के लिए, मैं खालिदा को भी लेकर आ गया था, लेकिन तुम क्यों नहीं आए? तो महमूद बहाना बना दिया कि वो मेरा सर में दर्द हो गया था, तबीयत ख़राब हो गई थी, इसी वजह से मैं नहीं आ पाया। ठीक है ना, ये सारा चीज़ जो हुआ इसकी ज़िंदगी में, जैसे तैसे इसकी ज़िंदगी बीती और आगे चलकर ये डिप्टी कलेक्टर बन गया महमूद। सोचिए अगर उस दिन खालिदा से जाकर मिल लेता और इस चक्कर में पड़ जाता तो क्या महमूद डिप्टी कलेक्टर बन पाता? बिल्कुल भी नहीं, लाइफ झंड हो जाता। लेकिन महमूद उस दिन बहुत ही अच्छा फैसला लिया था, आधे रास्ते से ही वापस लौट आया और अपनी पढ़ाई पर फोकस किया और आज देखिए महमूद जो है ना डिप्टी कलेक्टर बन गया, एक सक्सेसफुल मतलब सफल इंसान बन गया। अब जब ये इंसान महमूद जो है ना एक सक्सेसफुल इंसान बन गया तो इसके लिए तरह तरह के रिश्ते आने लगे, जगह जगह से रिश्ते आने लगे। यही होता है। अभी आप लोगों के पढ़ने का समय है, पढ़िए, सक्सेसफुल इंसान बन जाएंगे ना तो जगह जगह से रिश्ते आएंगे आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर <laughs> महमूद देखिए उदाहरण भी है, महमूद डिप्टी कलेक्टर बन जाता है, एक सफल इंसान बन जाता है और तब रिश्तों की लाइन लगने लगती है, तरह तरह के रिश्ते, जगह जगह से रिश्ते आने लगते हैं और उसी में से एक रिश्ते को ये सिलेक्ट कर लेता है। ठीक है, जिस रिश्ते के लिए मानता है ना, मतलब जिस लड़की से ये शादी करने के लिए तैयार होता है उस लड़की का नाम रहता है ज़बीदा। ठीक है, क्या नाम रहता है? ज़बीदा। अभी ज़बीदा मैट्रिक का इम्तहान पास नहीं की रहती है, इसका मैट्रिक का एग्ज़ाम होने वाला रहता है, तो इसीलिए इन दोनों की शादी नहीं होती है। मतलब तय हुआ रहता है कि एग्ज़ाम हो जाने के बाद ही शादी होगी। तो ज़बीदा का मैट्रिक का एग्ज़ाम हुआ और बहुत अच्छे नंबरों से ये पास भी हुई और तब शादी की तैयारियां एकदम धूमधाम से होने लगी। महमूद जो है ना दो तीन महीने पहले ही क्या लिया, छुट्टी ले लिया था, उसी की शादी थी तो दो तीन महीने पहले ही छुट्टी ले लिया था और शादी की तैयारी एकदम धूमधाम से चल रही थी, बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ना महमूद और ज़बीदा का निकाह की तैयारियां होने लगी और देखते देखते वो दिन भी आ गया जिस दिन महमूद और ज़बीदा की शादी होने वाली थी। महमूद का निकाह भी हो गया, लेकिन महमूद जब गया रहता है ससुराल ज़बीदा से निकाह करने के लिए, तो वहाँ पर निकाह कर लेने के बाद दूल्हे को लेकर जाया जाता है ना घर के अंदर, जहाँ पर लड़की रहती है तो उस घर में ढेर सारी औरतें होती हैं जो रस्म और रिवाज करती हैं। आप लोग जानती होंगे शादी शादी वगैरह में इस तरह का रस्म रिवाज, बहुत सारे रस्म होते हैं। तो वो सारे रस्म और रिवाज कराने के लिए दूल्हे को अंदर लेकर जाया जाता है घर के अंदर। तो जैसे ही घर के अंदर एंटर करता है महमूद, तो एक साथ ढेर सारी औरतों का भीड़ देखता है। ढेर सारी औरतें एक साथ दिखाई देती है, एकदम मोटी, कोई मोटी कोई पतली, एकदम कोई टेढ़ा मुंह, कोई अच्छा मुंह, किसी का अच्छा खूबसूरत शकल, किसी का एकदम खतरनाक शकल। देखकर उसका हालत ख़राब हो जाता है। एक औरत से ये इतना डरता है तो ढेर सारी औरत का भीड़ एक साथ देख लेता है। सोचिए इसका क्या हाल हुआ होगा। और उस वक्त इसका पूरा शरीर ठंडा पड़ने लगता है और इसके मुंह से आवाज़ भी नहीं निकलता है। सोचिए कितना औरतों औरतों से ये डर गया रहता है। इसके जहन में ये बात बैठ गई रहती है कि औरतें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक टाइप की होती हैं। और ये एकदम चुप, एकदम गुम सा हो जाता है ढेर सारी औरतों को देखकर, शरीर ठंडा पड़ने लगता है और एकदम आवाज़ एकदम शांत, कुछ नहीं, मुंह से कुछ भी नहीं निकलता है। ऐसा लग रहा हो जैसे कि ये कभी बोलना सीखा ही नहीं है। एकदम गुम चुप हो जाता है एकदम। सभी लोग इसको हिलाते हैं, इसके चेहरे पर पानी मारते हैं, क्या हुआ क्या हुआ, दूल्हे को क्या हो गया। दूल्हे के ससुर जी को बुलाया जाता है, ससुर जी उठाते हैं, उठता नहीं है, ठीक है ना। और एकदम महमूद लगता है कि कभी बोलना सीखा ही नहीं है। तो ये औरतों की भीड़ को देखकर ऐसा कंडीशन जो है ना महमूद के साथ होता है। और यहीं पर आप लोग की ये कहानी जो है ना ख़त्म हो जाती है, यहीं तक है। आप लोग के बुक में कहानी यहीं तक बताई गई है, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। और इस कहानी से आप लोगों को सीख क्या मिली? सीख ये मिली कि कभी भी बच्चों का जो बचपना है ना अच्छा से गुजरना चाहिए। और जो बच्चे होते हैं ना, जिस माहौल में रहते हैं, जिस परिवार में रहते हैं, उसी के हिसाब से ढल जाते हैं। और इसीलिए बच्चों को अच्छे माहौल में रखना चाहिए। परिवार में रह रहे हैं तो परिवार का भी माहौल अच्छा होना चाहिए, ये नहीं कि हमेशा झगड़ा होते रहे तो फिर उसका इफ़ेक्ट बच्चों पर पड़ता है, वो भी झगड़ालू टाइप का हो जाता है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि बच्चों का बचपन अच्छा से गुजरे, ठीक है। ये ये सीख जो है ना इस कहानी से आप लोगों को मिलती है। I hope आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दे और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ बहुत ही अच्छे तरीके से कहानी समझ में आई है और पूरा चैप्टर समझ में आया है, ठीक। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिए, अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।